वास्तु के अनुसार अच्छी नींद आने के लिए क्या करें और कैसे घर में सुख समृद्धि बनी रहे। आपको जानकर हैरानी होगी कि हम रोज में जो भी काम करते हैं उसका हमारे घर पर और उसके वास्तु पर असर होता है। हम कैसे रहते हैं और घर पर हमारा व्यवहार कैसा है, इससे हमारा जीवन और घर परिवार प्रभावित होता है। इतना ही नहीं, क्या खाते हैं, क्या सोचते हैं और क्या हमारी आदतें हैं, ये सभी बातें जीवन पर नकारात्मक या सकारात्मक असर डालती हैं। शास्त्रों के अनुसार कुछ ऐसे नियम हैं जिनका पालन अगर कोई व्यक्ति नियमित रूप से रोज करे तो उसका जीवन उत्तम हो सकता है। उदाहरण के तौर पर सुबह रोज समय पर स्नान करना, समय पर भोजन करना, समय पर सोना और समय पर पूजा अर्चना करना। ये नियम आपके घर, काम के लिए तो अच्छे हैं ही, साथ ही आपकी सेहत के लिए भी बहुत अच्छे हैं। समय पर सभी काम करने से काम पूरे होते हैं और अच्छे से होते हैं। पहले के समय में लोग इन नियमों का पालन करते थे, लेकिन आज के समय में लोग अपने व्यस्त जीवन के चलते और कई बार आलस के चलते नियमों का पालन नहीं करते। जैसा कि सभी जानते हैं, सेहत के लिए अच्छी नींद कितनी ज़रूरी है। अच्छी नींद से आपके दिमाग को आराम तो मिलता ही है, साथ ही सेहत भी अच्छी बनी रहती है। हमारे ग्रंथों और शास्त्रों में अच्छी सेहत को बनाए रखें और अच्छी और सुकून भरी नींद के लिए कुछ नियमों का उल्लेख किया गया है। उदाहरण के तौर पर किस बजे सोना है, कैसे सोना है, किस दिशा में सिर और पैर करके सोना चाहिए इत्यादि। इतना ही व्यक्ति को सेहतमंद बने रहने के लिए कितनी ही देर सोना चाहिए, ये भी शास्त्रों में अंकित है। उनके अनुसार इन सभी नियमों का असर घर की आर्थिक हालत और परिवार पर पड़ता है। ऐसा भी माना जाता है कि इन नियमों का पालन घर में रह रही स्त्रियों को खास तौर पर करना चाहिए ताकि घर में सुख, शांति, सेहत और समृद्धि बनी रहे। आज की इस वीडियो में हम आपको सोने से जुड़ी कुछ ऐसी आदतों और गलतियों के बारे में बताएंगे। हम आपको बताएंगे कि अच्छी नींद आए उसके लिए आपको कौन सी आदतों में सुधार लाना है। वास्तु के अनुसार अच्छी नींद आने के लिए क्या करें और कैसे घर में सुख समृद्धि बनी रहे। सबसे पहले घर का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है घर का मुखिया, और घर का मुखिया किस दिशा में मुंह करके सोता है उसका असर घर के आर्थिक हालात में पड़ता है। मुखिया का शयन कक्ष नैऋत्य दिशा अर्थात दक्षिण पश्चिम दिशा में होना चाहिए। ऐसा जिस घर में होता है उस घर में हमेशा खुशियां बनी रहती हैं और उस घर के सभी लोग अपने अपने क्षेत्र में खूब प्रगति करते हैं। जब भी सोएं आपका सिर पूर्व दिशा या दक्षिण दिशा की ओर होना चाहिए। वास्तु के अनुसार इन दिशाओं में सोने से व्यक्ति स्वस्थ रहता है। एक बात का ध्यान रखें कि जब सोएं आपके पैरों की दिशा दक्षिण नहीं होनी चाहिए। दक्षिण दिशा को यम की दिशा कहते हैं और यम मृत्यु के देवता हैं। अगर व्यक्ति दक्षिण दिशा की ओर पैर करके सोते हैं तो उसको मानसिक शांति नहीं मिलती।
सूर्य देव की दिशा पूर्व की दिशा होती है, इसीलिए हिंदू धर्म के अनुसार इस दिशा में पैर करके नहीं सोना चाहिए। हर घर में महिला वो महत्वपूर्ण व्यक्ति है जिससे घर में संस्कार और खुशियां आती हैं। वो ही बच्चों में संस्कार डालती है, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा वक्त बच्चों के साथ बिताती है। इसलिए घर में खुशियां बनाए रखने के लिए महिलाओं को खासकर सुबह जल्दी और समय पर उठना चाहिए और साथ ही समय पर सोना भी चाहिए। उन्हें रोज सुबह अपने सभी नित्य कर्म करने के बाद स्नान करके रोज पूजा पाठ करना चाहिए। ऐसा माना जाता है, ऐसा करने से घर में खुशियां आती हैं। जो महिलाएं देर से उठती हैं उनके घर में नकारात्मकता बनी रहती है, दुर्भाग्य आता है और घर में मानसिक अशांति भी बनी रहती है। देर से उठना उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। हर महिला को खुद भी जल्दी उठना चाहिए और साथ ही घर के बाकी सदस्यों को भी समय पर जागने के लिए प्रेरित करना चाहिए। दिन के समय महिलाओं के लिए सोना अच्छा नहीं माना जाता, इसलिए अगर ज़रूरी न हो तो नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से आलस आ जाता है, घर के काम समय पर नहीं हो पाते और इसका घर के आर्थिक हालात पर भी दुष्परिणाम पड़ता है। परिवार की मुख्य महिला अर्थात बड़ी महिला सदस्य का दक्षिण दिशा में सोना अच्छा माना जाता है। वास्तु के अनुसार दक्षिण दिशा बहुत प्रभावी होती है, इसीलिए इस दिशा में अगर घर की मुख्य महिला सोए तो उस घर में उस महिला का महत्व, प्रभाव और वर्चस्व हमेशा बना रहता है। पति और पत्नी अगर अपने शयन कक्ष में हमेशा लड़ाई झगड़ा करते हैं तो ये वास्तु के अनुसार घर के लिए अशुभ है। जितना हो सकते दोनों को अपने बेडरूम में नहीं झगड़ना चाहिए और शांति से बात करनी चाहिए। इन झगड़ों का कारण राहु और केतु होते हैं, इसलिए इनके प्रभाव से बचने के लिए पूरा प्रयास करना चाहिए और शांति से सोना चाहिए। पति को लेफ्ट साइड यानी बाईं साइड और पत्नी को दाईं तरफ सोना चाहिए। महिला जब भी सोए बाल बांध कर सोए और कभी भी बालों में खुशबूदार फूल और गजरा लगाकर ना सोए। वास्तु के अनुसार ऐसा करने से बुरी शक्तियां उस घर की तरफ आकर्षित होती हैं। कभी भी बिस्तर पर खाना नहीं खाना चाहिए और जब भी सोने जाएं अच्छे से कुल्ला करें और मुंह धोकर जाएं। आखिरी और ज़रूरी बात ये कि जब भी सोने जाएं अपने पैरों को साफ करके फिर सोएं। तो दोस्तों, हमने आपको जो भी बातें बताई उसका पालन आप ज़रूर करेंगे ताकि आपका जीवन खुशमय और सुखमय रहे। आपके घर में सेहत और खुशियाँ हमेशा बनी रहें। हमने जो भी बातें बताई उसका पालन करना बहुत आसान है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें। धन्यवाद।